हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Animeexplains पर। सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, वीडियो शेयर ज़रूर कर देना। जितना ज़्यादा वीडियो शेयर करोगे, जितना व्यू आएगा, उतना बनाने में मज़ा आता है, ठीक है? और वैसे कल जो मैंने तुम लोगों से कहा था, तुम लोगों ने सचमुच कंप्लीट कर दिया, मानना पड़ेगा, तुम लोग हो तो एकदम बात के पक्के। आई लाइक इट. तो तुम ही लोग के लिए आज पांच वीडियो फिर से। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, ये अपने अंकल से मिलने के लिए जाता है, लेकिन मुलाकात तो ठीक नहीं होती है। अब वो अंदर जाता है तो उसके अंकल कह रहे होते हैं कि कौन हो तुम, बाहर निकल जाओ यहाँ से। वो बताता है अंकल कि मैं हूँ याओ। वो कहता है ओ तुम वही बेवकूफ़ हो। याओ कहता है अंकल मैं बेवकूफ़ हूँ नहीं, बेवकूफ़ था, अब मैं बेवकूफ़ नहीं रहा, मैं आपको ठीक कर सकता हूँ। लेकिन इस बात को सुनकर उन्हें गुस्सा आ जाता है और कह रहे होते हैं तुम मजाक कर रहे हो ना, यहाँ तक कि ग्रैंडपा भी मुझे ठीक नहीं कर पाए तो तुम मेरी क्या मदद कर लोगे। वो कहता है अंकल ज़रा पेशेंस तो रखिए, मैं बेवकूफ़ से अब एक नॉर्मल इंसान बन चुका हूँ, लेकिन आप चिंता मत करिए, मैं अपनी स्ट्रेंथ को वापस से रिस्टोर कर लूंगा लगभग एक साल के अंदर में। ठीक है अंकल, मैं आपसे मिलने के लिए वापस ज़रूर आऊँगा। वो सोच रहे होते हैं क्या मुझे अब इतने सालों तक इसका इंतजार करना पड़ेगा। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि याओ बॉक्सिंग की प्रैक्टिस कर रहा होता है। जनरल उसे प्रैक्टिस करवा रहे थे और वो कह रहे थे कि अगर तुम्हें ये बॉक्सिंग स्टाइल सीखनी है, इसे मिलिट्री स्टाइल बॉक्सिंग कहा जाता है, तो तुम्हें इसकी प्रैक्टिस नहीं, तुम्हें हमारी आर्मी को ज्वाइन करना पड़ेगा, तभी तुम समझ पाओगे कि बैटल फील्ड में कैसा लगता है। तब तक पीछे से ग्रैंडपा आ जाते हैं और कह रहे होते हैं कि तुम अपना मुंह बंद रखो। वो जनरल ग्रैंडपा के सामने झुकते हैं और कह रहे होते हैं कि मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। ग्रैंडपा कहते हैं ठीक है, अगर आज के बाद फिर से ऐसा कभी हुआ तो मैं तुम्हें इसके लिए पनिश करूंगा। याओ कहता है कि ग्रैंडपा इसमें उनकी कोई भी गलती नहीं है, मैंने ही उनसे कहा था कि वो मुझे सिखाए। और ग्रैंडपा सोच रहे होते कि लॉन्ग फैमिली में ऐसे भी बहुत कम मेंबर्स बच गए हैं और तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम इसे आर्मी ज्वाइन करने के लिए कह रहे हो। ग्रैंडपा याओ को एक बंदे के बारे में बता रहे थे कि वो बार बार यहाँ पर आया है और उसे एक शील्ड चाहिए, तो मैं चाहता हूँ कि तुम जाकर उससे मिलो। याओ कह रहा होता है ब्रदर, वो जनरल को कह रहा होता है, वो जो जिसने पीला आर्मर पहना हुआ होता है, कि ये ग्रैंडपा से बहुत ही ज्यादा डरते हैं। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है ये मुटकू याओ से कह रहा होता है कि बॉस, अगर लॉन्ग फैमिली और नैनकिंग फैमिली एक दूसरे से हाथ मिला ले तो कोई भी हमारी पोजीशन को नहीं हिला सकता है। आप इस बात को समझने की कोशिश करिए, हम दोनों एक दूसरे की ही मदद कर रहे हैं। मगर याओ मानने के लिए तैयार नहीं होता है, तो वो मुटकू से कह रहा होता है कि ठीक है, थर्टी परसेंट हमारी फैमिली जितना भी कमाएगी उसका थर्टी परसेंट आपको मिल जाएगा, क्या अब आप तैयार हैं? याओ तुरंत ही उसे हाँ कह देता है और कह रहा होता है ये ना बात हुई, इसे कहते हैं डील, अब चलो चलकर इस डील को सेलिब्रेट किया जाए। मगर वो मोटकू बताता है कि जहां पर ये लोग सेलिब्रेट करने के लिए जा रहे हैं वो जगह तो पहले ही बंद हो चुकी है। इस बात को सुनकर वो कहता है कि क्या ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता है, तुमने अपनी फैमिली का थर्टी परसेंट मुझे दिया, किसकी इतनी हिम्मत हो गई ये सब करने के लिए। अब अगले सीन में वो जनरल को भी लेके जा रहा होता है और कह रहा होता है कि ये संदेश चारों तरफ शहर में फैला दो कि नैनकिंग फैमिली हमारे प्रोटेक्शन के अंदर है और कोई भी इनसे पंगा लेने की कोशिश करेगा, इसका मतलब वो हमारी फैमिली से पंगा लेने की कोशिश कर रहा है। मुटकू कहता है वाह बॉस, आप तो सचमुच कमाल के हैं। अगले सीन में हम देखते हैं ये दोनों घर वापस आ चुके होते हैं, लेकिन हालत बहुत खराब होती है। ग्रैंडपा पूछ रहे होते हैं आखिर तुम दोनों की हालत ऐसी कैसी हो गई। वो कह रहा होता है ग्रैंडपा आप चिंता मत करिए, वो तो बस कुछ लोग ज्यादा तेज बन रहे थे इसीलिए हमने उन्हें सबक सिखाया। वो इसकी तारीफ करते कह रहे होते हैं कि बहुत अच्छे, तुम लोगों ने बहुत अच्छा काम किया, हमारी फैमिली को इतनी आसानी से कोई बुली नहीं कर सकता है। और हाँ, रॉयल स्कूल में टेस्ट होने वाला है परसों, तो उसके लिए अच्छे से प्रिपरेशन कर लेना। अगले सीन में हमें मोटकू को दिखाया जाता है जहां उसके फादर कह रहे होते हैं क्या उनकी प्रोटेक्शन होने के बाद भी उन लोगों ने तुम्हें इतना पीट दिया, क्या सन इन लॉ को तुम्हारी जरा ही परवाह नहीं है? वो चिल्लाकर अपने डैड से कह रहा होता कि नहीं बॉस ऐसे बिल्कुल भी नहीं है, और वैसे भी वो रॉयल स्कूल जा रहे हैं और उन्हें हमारी जायदाद से कुछ भी लेना देना नहीं है। यहाँ तक कि वो मेरी सीनियर सिस्टर से भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है, और मेरी सीनियर सिस्टर इसके बारे में मेंशन मत करना। लेकिन तब तक उसकी सिस वहाँ पे आ चुकी होती और कह रही होती, क्या वो बेवकूफ़, उसकी इतनी हिम्मत, उसने रॉयल स्कूल में अप्लाई किया है, लगता है उसे डोनेशन देकर पीछे से घुसाया गया है। वैसे ब्रदर तुम्हें क्या लगता है, तुम मुझे नीचा देख रहे हो, मुझे कम मत समझो वरना तुम्हारी धुनाई कर दूंगी। अब वो दिन आ चुका होता है जिस दिन रॉयल स्कूल में एग्जाम होने वाला था, और यहाँ पर बहुत भारी तादाद में लोग आए होते हैं, भीड़ भीड़ भी बहुत होती है, और ये दोनों आराम से खाना खा रहे होते हैं और कह रहे होते हैं हम्म भीड़ कुछ ज़्यादा ही है। तब तक वहाँ पर एक बंदा आ चुका होता है, इसका नाम क्लाउड होता है। ये याओ से पूछता है, ब्रदर तुम्हारा नाम क्या है? याओ उसे अपना नाम बता देता है, तो वो क्लाउड आकर उसके बगल में बैठ जाता है, कह रहा होता है कि मेरा नाम है क्लाउड क्वान और मैं यहाँ पर एग्जाम देने के लिए आया हूँ। एक प्यारी सी वुमेन ने मुझे यहाँ पर लाया है, मुझे उम्मीद है मैं इतना ज़्यादा हैंडसम हूँ तो मैं यहाँ कोई दिक्कत पैदा नहीं करूंगा। याओ सोच रहा था, लगता है तुम मार खाना चाहते हो और तुम ये सब मेरे सामने बोल रहे हो, लेकिन वो क्लाउड कहने लगता है कि मुझे इस बात का डर है कहीं यहाँ पर जितने भी सिस्टर्स हैं वो सभी मेरे प्यार में पागल ना हो जाए, क्योंकि तुम मुझसे कम हैंडसम हो, समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? ओहो अब मैं क्या करूँ, इतना ज़्यादा हैंडसम होना भी एक शराफी है। याओ कहता हो मुझे पता है तुम ज़रूर मजाक कर रहे होगे, मैं सक्सेस हूँ या फिर ना हूँ ये तो अभी अननोन है, क्योंकि किसी को नहीं पता है कि आगे चलकर क्या होने वाला है। क्लाउड कहता है कि तुम चिंता मत करो, हम दोनों सक्सेस हो जाएंगे। वैसे ये दाढ़ी वाला बंदर कौन है और तुम्हें नहीं लगता है कि इसके छः छः कान हैं? याओ कहता है ये तो बस एक बंदर ही है, छोड़ो ना इसकी बात को छोड़ो, ये कोई बड़ी डील नहीं है। तो वो कहता है क्या तुम मुझे ये बंदर बेचोगे? वो उसे उठा लेता है, कह रहा होता है कि तुम्हें अगर लेने का मन है तो तुम इसे रख सकते हो, अरे फ्री ही में रख लो। लेकिन वो बंदर उसके मुंह को नोचने लगता है, उसके मुंह को ऐसे वैसे करता है और फिर वहां से भाग जाता है। क्लाउड कहता है क्या तुम सचमुच सीरियस हो? खैर छोड़ो जाने दो, तुम्हें देखने से लगता नहीं कि तुम एक ऑर्डिनरी पर्सन हो, क्योंकि हम दोनों ही पास होने वाले हैं, तो हम लोग सीनियर सिस्टर को हाफ हाफ में बांट लेंगे, क्यों तुम्हारे इसके बारे में क्या कहना है? वो कहता है कि बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं यहाँ पे मार्शल आर्ट सीखने के लिए आया हूँ, ये सब करने के लिए नहीं। अब थोड़ी देर बीत जाने के बाद फाइनली एग्जाम शुरू होने वाला होता है। सुबह से ये लोग इंतजार कर रहे थे। इस तरफ हमें दिखाया जाता है वहाँ के टीचर को, जो कह रहे होते हैं कि एनुअल रॉयल स्कूल टेस्ट अब शुरू होने वाला है। सबसे पहले वो नियम बता देते हैं कि जो भी अंडर सिक्सटीन ईयर्स हैं, सोलह साल के अंदर, और युवान लेवल तक पहुंच चुके हैं, इनका रियलम नहीं, इनका युवान एम्पेरर होता है, वो लेवल होता है इनका, वो लोग टेस्ट में हिस्सा ले सकते हैं। फिर उसके बाद इन्हें अलग अलग टीम्स में बांट दिया जाएगा, जिसके अलग अलग टीचर्स इन्हें दिए जाएंगे, और फिर उसके आगे वो टीचर्स ही बताएंगे कि इन्हें क्या करना है। सबसे पहले इन्हें इन स्टोन पिलर्स पर अपनी पावर को आजमाना है, और जो फेल होगा वो चुपचाप बाहर निकल जाएगा, कोई बहस कुछ भी नहीं। लेडी टीचर हमें बताती है कि ये जो पिलर है यही इनका टेस्ट स्टोन है, इन्हें पहुंचना पड़ेगा युवान वॉरियर लेवल तक, जो ये पिलर ही बता देगा कि ये लोग पास हुए हैं या फिर नहीं हुए। क्लाउड कहता है कि तुम उस प्यारी सी ट्यूटर को देख रहे हो, चलो हम लोग इन्हीं की लाइन में चलते हैं, बहुत ज़्यादा मजा आएगा। लेकिन पहले से ही बहुत सारे लोगों की भीड़ लगी रहती है। वो कह रही होती है कि कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आराम से सब लाइन से आएगा और आराम से स्टोन को हिट करेगा। सबसे पहले एक बंदा आता है, वो स्टोन को मारता है, लेकिन स्टोन को मारने के साथ साथ ही उसका पूरा हाथ ही हिल जाता है, तो ये फेल।
उसके बाद एक एक कर कर और भी लोग आते जाते हैं, कोई पास होता है, कोई फेल हो जाता है, लेकिन इधर हमें बंदर को दिखाया जाता है जो कि किसी का फ्रूट चुरा के भाग रहा होता है लोगों के ऊपर से, और उधर दूसरा आदमी चिल्ला रहा होता है, तुम शैतान बंदर कहीं के, प्रिंस का फल वापस दो उन्हें। वो बंदर याओ के कंधे पे आ जाता है और उस फ्रूट को खाने लगता है। वो सभी लोग उससे घुरा कर देख रहे होते हैं और कह रहे होते हैं, तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुमने चोरी की। याओ कहता है कि प्लीज प्लीज हमें यहाँ लड़ना नहीं है। तभी ये प्रिंस आ जाता है और कह रहा होता है, तुम ये कैसी बातें कर रहे हो, हाँ लड़ना नहीं है, मैं भी तुमसे नहीं लड़ना चाहता हूँ, चुपचाप उस बीस्ट को हमारे हवाले कर दो, हम उसे मार देंगे, क्योंकि उसने मेरा सामान चुराया। ये कोई नॉर्मल फ्रूट नहीं होता, ये 700 साल पुराना फ्रूट होता है। और याओ कह रहा होता है ठीक है, तुम्हारा ये फ्रूट 700 साल पुराना था तो इसके बदले में मैं तुम्हें 800 साल पुराना जिनशिंग दे देता हूँ, क्यों ये सही रहेगा ना? वो सचमुच जिनशिंग निकाल देता है। प्रिंस सोचने लगता है ये पर्सन आखिर ये है कौन, क्या ये सचमुच 800 साल पुराना जिनशिंग है? मगर वो प्रिंस कहने लगता है कि वो जो फ्रूट है वो बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल है और इसके बदले में कम से कम तुम्हें 10 जिनशिंग तो देने पड़ेंगे, वो भी सेम ईयर के। वो बंदर उसे चिढ़ा रहा होता है प्रिंस को, और फिर ऐसे ही चिढ़ाते चिढ़ाते वो उस फ्रूट को खा लेता है, जिससे प्रिंस को गुस्सा आता है और सिर्फ यही नहीं छोड़ता, यहाँ तक कि गुटली भी उसके सर पर दे मारता है। इस हरकत को देख के वहाँ का सारा क्राउड एकदम याओ की तरफ आगे आने लगता है। लेकिन टीचर कह रही होती है कि आखिर तुम लोगों ने वहां पर भीड़ क्यों लगाया है, जल्दी आओ और अपनी बारी का इंतजार करो। सब लोग शांत हो जाते हैं, अब कोई नहीं लड़ता है। वो प्रिंस कह रहा होता है मुझे उम्मीद है कि मैं तुमसे थर्ड राउंड में मिल पाऊँ ताकि मैं तुम्हारी हड्डियों का चूरमा बना सकूं। तब तक क्लाउड आ जाता है और कह रहा होता है तुम तो सचमुच महान हो याओ, तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुमने याओ यांग डायनेस्टी के बंदे को गुस्सा दिलाया। याओ कहता है सबसे पहले तो तुम मेरे कंधे पर से अपना हाथ हटाओ और जो कहना है वो सीधे सीधे कहो। क्लाउड कहता है अरे नहीं नहीं, तुम मुझे गलत समझ रहे हो, मैं तुम्हारी बहुत इज्जत करता हूँ, मैं तुम्हारी पूजा भी करूंगा, लेकिन मैं अभी कर नहीं सकता हूँ। याओ उस बंदर को मारने लगता है, कह रहा होता है तुम बेवकूफ कहीं कि ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है और साथ ही साथ वो फ्रूट तुम अकेले ही खा गए। अब क्लाउड की बारी होती है, वो बड़े स्टाइल से जाता है और कह रहा होता है मेरा ही नाम क्लाउड है। टीचर कह रही होती है देखो अगर करना है तो करो वरना मैं तुम्हें डिस्क्वालीफाई कर दूंगी। वो कहता है कि ठीक है ठीक है, मैं जा रहा हूँ जा रहा हूँ। वो तो बस अपने एंकल ही से मारता है और टेस्ट पास कर लेता है। और ये होता है मीडियम लेवल युवान वॉरियर। सब लोग बहुत ज्यादा इंप्रेस होते हैं इससे। उसके बाद ये याओ के पास आता है, मेरा दोस्त भी ऐसा ही चेहरा बनाकर हम हमसे कभी कभी कहता है कि देखो वो कितनी ज्यादा मस्त है, ये तो बिल्कुल मेरे टाइप की है, तुम लोग का भी दोस्त ऐसे ही करता होगा। अब बारी होती युवान की। वो सोच रहा था कि मैं ग्रैंडपा को निराश नहीं कर सकता हूँ, मुझे पास करना ही पड़ेगा टेस्ट। फिर वो अपनी इतनी पावर लगाता है और मारता है उस पिलर को कि वो तो पास हो ही जाता है, जिसे देखकर सब हैरान थे क्योंकि ये कोई नॉर्मल नॉर्मल पावर लेवल नहीं होता, ये लो लेवल युवान जनरल तक पहुंच चुका है। क्लाउड कह रहा होता वाह तुम तो सचमुच कमाल के हो, अगर हम दोनों का मुकाबला हुआ तो हम दोनों अपनी पूरी ताकत के साथ लड़ेंगे। वो कहता है हाँ क्यों नहीं, और सोच रहा था अगर तुम मेरे राइवल रहे तो सबसे पहले तो मैं तुम्हारी बोलती ही बंद कर दूंगा। अब सारे राउंड फिनिश हो चुके होते हैं, जितने भी कंटेस्टेंट ने फर्स्ट राउंड को पार कर लिया होता है, टीचर उन्हें बता रहे होते हैं कि ये जो सेकंड राउंड है इसमें इन्हें लकड़ी से बने हुए आदमियों को मारना है, मतलब उन्हें हराना है। लेकिन वो लोग इतने आसान नहीं है, वो लोग भी बहुत ज़्यादा टफ हैं और जो भी इस टेस्ट को पार करेगा वो थर्ड लेवल में पहुंचेगा। असल में ये जो सेकंड टेस्ट होता है इसमें आपकी कॉम्बैक्ट एबिलिटी को दिखाया जाता है कि कितना अच्छा आप अपनी स्ट्रेंथ का कैसा इस्तेमाल कर सकते हैं, आप में फ्लेक्सिबिलिटी है या फिर नहीं है, और आपको उन लकड़ी लकड़ियों के आदमी को हराना पड़ेगा। लेकिन सिर्फ एक नहीं रहेगा, बहुत सारे रहेंगे। इसमें आप लोग की जान भी जा सकती है। इसका मतलब समझ लेना टेस्ट आसान तो बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, अब सभी लोग लाइन बना लो और जैसे तुम्हारे मेंटोर्स तुम्हें बुलाएं, तुम्हारा नाम ले तो टेस्ट शुरू हो जाएगा। वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना, लाइक भी करना, कमेंट करके बताना कि आप लोग को कैसा लगा। अच्छा लगेगा तब बनाने में और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। ठीक है गाइस, फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो शेयर ज़रूर कर देना, बिल्कुल भी मत भूलना।